विक्रान्त आज सत्र के शुरुवार महुआ मोहित्रा को लेकर एक बड़ा फैसल आ सकता है किस तरह की कारवाई की उम्मिद आज अब जब की कारवाई शुरूने वाली होगी पूरा सहयोग कले तो कोशिश यह होगी सरकार की इस बार का सत्र बड़ा इंप्रेस्टिंग है इसलिए भी है क्योंकि विपक्ष को यह उम्मीद थी कि वह इन विधानसभा चुनाओं में कुछ बहतर प्रदर्शन करेगा 36 गर्ड कॉंग्रेस को जीतने की उम्मीद थी बड़ी हार मिली वहाँ पर राजिस्टान में कॉंग्रेस को लग रहा था कि करीबी मुकाबला रहेगा वहाँ पर बीजेपी बड़े अराम से सरकार बनाती है और मध्यप्रदेश बीजेपी कॉंग्रेस को उम्मीद थी कि व पॉराल जरूर डाउन होता है सिर्थ सेलंगाना में कॉंग्रेस को जीत मिली है लेकिन वहाँ पर बीजेपी का बहुत बड़ा स्टेक नहीं था बीजेपी ने अपना मत प्रतिशत वहाँ पर दोगुना किया और सीटे भी कई बड़ी है वहाँ पर और जो सीएम केसी आर है औ उनको हराया है बीजेपी के उम्मीदवार ने तो साफ बात है कि बीजेपी इन चुनाव नतीजों से बेहद उत्साहित है और इस करिन सत्र में आज जब रिपोर्ट टेबल होगी तो विपक्ष की तरफ से बिलकुल हंगामा हो सकता है क्योंकि बहुआ मोहित्रा को के खिला हाइ मुराल है मुराल बूस्टर के तोर पर ये जीट जो काम कर रही है उसका श़ीत कालीन सातर पर कैसे तरीके से देखने को मिलेगा देखिए बीजेपी इस समय बीजेपी का अगर हम कहें तो निश्चित तोर पर तीन राज्यों की जीत जिन तीन राज्यों की बात की जा रही है मद्य प्रदेश, 36 गर्ड, राजिस्तान कोई असान राजिय नहीं थे सिर्फ राजिस्तान में कहा जा रहा था कि बीजेपी को एज है सरकार असानी वो बना सकती है लेकिन बाकी दोनों जागे बहुत ही मुश्किल मुकाबला था मद्य प्रदेश को लेकर कई तरह के कयास राजिनितिक पंडित लगा रहे थे लेकिन डेट सो के करीब का बहुमत किसी ने शायए सतने में भी नहीं सोचा हुआ इतनी बड़ी जीत वहाँ पर बीजेपी को मिली है निश्चित तोर पर इन सब जीत का असर मिलता है और कल प्रदान मंत्री ने संबोधन भी किया कारिकरताओं को संबोधन किया आज वो हाउस में भी आएंगे हलनकि शाम को प्रदान मंत्री का सिंदू दू जाने का भी कारिकरम है क्योंकि आज नेवी डे सेलिबरेशन में वो शामिल होंगे लेकिन निश्चित तोर पर विपक्ष जो कोशिश कर रहा था कि 24 के चुनाओं से पहले ये शीत का लिन सत्र में विधान सबाद चुनाओं के नतीजे उसका मोराल बूस्ट करेंगे और वो एक आक्रामक तरीके से यहाँ पर आएंगे अखिलेश के था जिस सरीके का वहवार अखिलेश और कॉंग्रेस के बीच में जिस सरीके की बाचीश जिस सरीके के आरोप प्रत्यारोप इन चुनाओं में देखने को मिले तो कहीं ना कहीं विपक्ष के गठबंदन में भी एक बड़ी रार आते वे दिखाई दे रही है शीत कलिन सतराथ से शुरू हो रहा है और यहाँ एक बड़ा घमासान भी देखने मिल सकता है एक अकेला सब पर भारी है दूर दूर तक न कोई दल है न कोई चेहरा और मोदी का मुकाबला कोई कर सके ऐसा कोई चेहरा अभी विपक्ष के पास दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा कल आए परिणाम कुछ इसी और संकेत करते हैं कल से कमस कम तीन राज्यों में जो नतीजे आए हैं वो ये साफ करते हैं जो पीम मोदी ने दावा किया कि ये एक बार फिर हैट्रिक की तस्वीर है नतीजे ऐसे वक्त में आए हैं जब 2024 के चुनाओं में अब महस 6 मेहने से भी कम का वक्त बचा है और ऐसे में आपको बताएं कि तीर राज्यों में नई सरकार बनाने की हल चल भी अब तेज हो गई है और ऐसे में राजस्थान की सबसे पहले बात करें तो राजस्थान से सीपी जोशी और अरुन शर्मा को दिल्ली बुलाया गया है और माना यह जा रहा है कि राजस्थान के मुखहमंतरी के नाम का ऐलान आज ही कर दिया जाएगा लेकिन जस तरीके से तीम राज्यों में जीत BJP को मिली है जाहिर तोर पर ये 2024 की जीत का गेटवे माना जा रहा है माना ये जा रहा है कि ये जो हैट्रिक जीत की अकल लगी थी वो अब 2024 का भी परिणाम साथ में लेकर आएगी यतेंद्र हमारे सयोगे इस वक्त हम से सीधे जोड़ रहे हैं राइपूर में चतिस गड़ में जिस तरीके से बहुमत बीजेपी को मिला है यतेंद्र राजस्तान की हलचल तेज हो गई और खबर ये कि आज ही नाम का एलान भी हो सकता है चतिस गड़ में क्या होगा सीअम का नाम कौन हो सकता है देखे परशान्त जो बीजेपी की कारेशली अगर हम देखेंगे तो बीजेपी की कारेशली बिलकुल अलग है वहाँ पर कोई एक या दो लोग मिलकर चेहरा तैनी करते सरकार बनने की सिती में पार्लेमेंटरी बोर्ड होता है और पार्लेमेंटरी बोर्ड ऑफजरवर के नाम तैय करता है और ऑफजरवर ही जो विधायक दल की बैटक होते हैं संबंदित राज्य में जाते हैं वहाँ पर विधायक दल की बैटक में वो नाम का प्रस्ताव रखते हैं परलिमेंटरी बोर्ड की तरफ से जो नाम आता है उसको रखते है और उसको नेता चुना जाता है यानि कि उसे सीम फेस चुना जाता है लेकिन जाता का आप राजिस्थान की बात करें चाहिए राजिस्थान हो या च्छतिसगड़ो या मद्देब्रदेश अभी एक दो दिन क्योंकि संसर्सत राज से शुरू हुआ है लेकिन जो अभी तक सूत्र बता रहे हैं या तो ओवी सी चहरे में से लाएंगे ट्राइवल चहरे में से ट्राइवल चहरे में गौत्मी साय एक बड़ा नाम है जो सांसद्वी है और विधान सवा से चुनाब जीत चुकी है वही और विजन को लेकर भी जाने जाते हैं रणीती कर के तोर पर जाने जाते हैं हमाई प्रदेश अध्यक्ष अरूर साभी बड़े चहरे के तोर पर सामने आये हैं 36 गड़मा जो प्रदेश अध्यक्ष है उनके नेतरत में चुनाब लड़ा गया और सांसद्वे और इस वार चुनाब भी जीते हैं तो ये चार पाच नाम के अलका सी कोई एक सीम फेस बड़े और यानि ये एक दो दिन में ये तस्वीर पूरी तरह से साफ होती दिखाई देगी कि आखिर कौन होगा मुक्यमंत्री लेकिन अपने चुनाबी अभ्यान और रैलियों के जरिये प्रदा प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने इस जीत को देश के युवाओं के सपनों और संकल्ब से जोड़ दिया है प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने कहा कि वो हर सपने को पूरा करने के लिए संकल्ब बद है और मैं देश्वास्यों को कहना चाहता हूँ हर देश्वास्यों को कहना चाहता हूँ और मैं मेरे ट्रेक रेकॉर्ड के आधार पर कहना चाहता हूँ बड़ी मांदारी से कहना चाहता हूँ बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ आपके सपने आपके सपने मेरे देश्वाजियों आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है मेरी तपस्या भी है